नमस्कार दोस्तों, आप सभी का top ten daily current affairs series में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज 22 नवंबर है और आज भी हम रोज़ की तरह ही 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर भी करें। जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलते हैं कल के वीडियो के अंत में पूछे गए प्रश्न पर। तो कल के वीडियो के अंत में पूछा गया प्रश्न कुछ इस प्रकार था कि on the trial of Buddha a journey to the east पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस हैं दीपंकर एरन, चेतन भगत, अमीश त्रिपाठी, जगदीश धनखड़। तो इसका आंसर होगा दीपक एरन। दीपक एरन इस पुस्तक के लेखक हैं और जो कि पश्चिम बंगाल से आते हैं। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीश धनखड़ ने इसका विमोचन किया था। चलते हैं आज के अपने पहले प्रश्न पर। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में भारत और किस देश के मध्य कॉर्पेट यानी कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल के तीसवें संस्करण का समापन हुआ? ऑप्शन है थाईलैंड, वियतनाम, श्रीलंका, कंबोडिया। तो इसका आंसर होगा थाईलैंड। भारतीय नौसेना और रॉयल थाई नौसेना ने 18 से 20 नवंबर 2020 तक भारत थाईलैंड संवित गश्ती यानी कि इंडो थाई कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल के तीसवें संस्करण का आयोजन किया और ये संस्करण का उद्देश्य समुद्री संपर्क को मजबूती प्रदान करना है। और इस प्रकार के कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल लिंक की शुरुआत इन दोनों ही देशों की नौसेनाओं द्वारा 2005 से किया गया और एक वर्ष में दो बार कॉर्पेट का आयोजन किया जाता है। इस गश्ती में, इस पेट्रोलिंग में भारतीय नौसेना की ओर से आईएनएस करमुक और एचटीएमएस कारबुरी और डेनियर मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट के साथ ये इसका आयोजन किया गया, कॉर्पोरेट का आयोजन किया गया। इसके अलावा भारतीय सेना और थाईलैंड की सेना के मध्य, रॉयल थाई सेना के मध्य एक द्विपक्षीय अभ्यास होता है जिसका नाम है अभ्यास मैत्री। मैत्री युद्धाभ्यास का आयोजन थाईलैंड और भारत की सेना के बीच में होता है। वर्तमान में भारतीय नौसेना के चौबीसवें प्रमुख हैं एडमिरल करमबीर सिंह। दक, थाईलैंड दक्षिण पूर्व एशिया का एक देश है। इस मानचित्र में देखें तो ये दक्षिण पूर्व एशिया का मानचित्र है और यहाँ हम देख पा रहे हैं कि ये भारत है और भारत के दक्षिण पूर्व में आ, ये दक्षिण पूर्व एशिया है और यहाँ थाईलैंड है और थाईलैंड से लगने वाले जो देश हैं म्यांमार, लाओस, कंबोडिया, मलेशिया, इससे अपनी सीमा साझा करते हैं। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक है और इस में अभी जो मुद्रा है, यहाँ की जो मुद्रा है उसका नाम है थाई बाट। थाई बाट यहाँ की मुद्रा है। तो आज का हमारा अगला प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका के शोधकर्ताओं ने इबोला जैसे, इबोला वायरस जैसे किस किस दुर्लभ वायरस का पता लगाया है? ऑप्शन है MERS virus, Chapar virus, Wuhan virus, Nipah virus. तो इसका आंसर है चैपर वायरस। अमेरिकी रोग नियंत्रण एवं निवारण केंद्र के शोधकर्ताओं ने इबोला जैसे एक दुर्लभ वायरस जिसका नाम है चैपर का पता लगाया है और चैपर नाम इस वायरस का जो है इसके उद्गम स्थल के नाम पर पड़ा है, यानी कि चैपर नाम के इस वायरस का उद्गम सबसे पहले 2004 में बोलीविया में हुआ था। बोलीविया के ग्रामीण क्षेत्रों में इसको पाया गया और चैपर मध्य बोलीविया, सेंट्रल बोलीविया के नॉर्थ में स्थित एक ग्रामीण प्रांत है चैपर, जिस जगह का नाम है, और इस वायरस का नाम इसी प्रांत के नाम पर रखा गया क्योंकि इस वायरस की खोज सर्वप्रथम इसी स्थान पर की गई थी। कहाँ? बोलीविया के चैपर नामक ग्रामीण क्षेत्र में। इस प्रकार कोरोना वायरस, जिस प्रकार corona virus corona viridae virus family से संबंध रखता है, उसी तरीके से चैपर virus arena viridae family virus family से संबंध रखता है। एरेना विरिडे वायरस का एक परिवार है जिसमें शामिल वायरस आमतौर पर मनुष्यों में कृंतक संचरित, कृंतक संचरित यानी कि चूहों इत्यादि से भी इस बीमारी का संचरण होता है। इस वायरस का संचरण किससे होता है? रोडेंट ट्रांसमिटेड है, यानी कृंतक चूहे इत्यादि से फैलने वाला ये रोग है। इस वायरस के कारण मनुष्यों में चैपर हेमरेजेनिक फीवर की बीमारी होती है और कोरोना वायरस की तुलना में चैपर वायरस का पता लगाना काफ़ी कठिन है क्योंकि इसका संचरण श्वसन मार्ग से नहीं होता है। इसके बजाय चैपर वायरस शारीरिक संपर्क के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। इस वायरस का सबसे अधिक प्रसार उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में, विशेष रूप से दक्षिण अमेरिका के कुछ हिस्सों में देखने को मिलता है और मुख्य रूप से चूहे इस वायरस के रोगवाहक हैं और यह संक्रमित कृंतक यानी कि जो चूहे हैं ये संक्रमित या संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से किसी अन्य व्यक्ति को प्रेषित होता है। इसके साथ ही इस बीमारी का इलाज करने के लिए अभी कोई विशिष्ट दवा मौजूद नहीं है, इसलिए रोगियों की देखभाल के लिए इंट्रावेशन थेरेपी का उपयोग किया जाता है। इंट्रावेशन थेरेपी एक चिकित्सीय पद्धति है जिसके अंतर्गत किसी व्यक्ति की नस में सीधे तरल पदार्थ को पहुंचाया जाता है। इबोला वायरस पर एक नज़र डालें तो इबोला वायरस की खोज सबसे पहले 1976 में इबोला नदी के पास की गई थी, जो कि कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में स्थित है। अफ्रीका में फ्रूट बैट चमगादड़ इबोला वायरस के प्रमुख वाहक माने जाते हैं, जिनसे पशुओं में यानी चिंपांजी, गोरिल्ला, बंदर या अन्य पशुओं में ये वायरस संक्रमित होता है। बोलीविया दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का एक देश है। इसकी राजधानी लाप्लाज है, मुद्रा बोलीवियाना है, राष्ट्रपति यहाँ के एवो मोरालेस हैं। लोकेशन मानचित्र पर देखें तो बोलीविया दक्षिण दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में यहाँ है। और इससे जो देश लग रहे हैं, देशों की सीमाएँ साझा हो रही हैं, ब्राज़ील, पेरू, चिली, अर्जेंटीना और पराग्वे, इन देशों की सीमा इससे लगती है। तो चलते हैं आज के अपने अगले प्रश्न पर। हमारा आज का अगला प्रश्न है, विश्व टेलीविज़न दिवस मनाया जाता है 20 नवंबर, 21 नवंबर, 23 नवंबर, 24 नवंबर। तो इसका आंसर होगा 21 नवंबर। विश्व टेलीविज़न दिवस प्रतिवर्ष 21 नवंबर को उन्नीस सौ छियानवे से मनाया जा रहा है और इस दिन को विश्व स्तर पर मनाए जाने की घोषणा संयुक्त राष्ट्र द्वारा 21 नवंबर को की गई थी। यह वैश्विक वैश्विकीकरण यानी ग्लोबलाइजेशन और कम्युनिकेशन में टेलीविज़न के जो वैल्यूज़ हैं उसको उजागर करने के लिए मनाया जाता है। फिलो टेलर फर्सवर्थ ने 1927 में पहला इलेक्ट्रॉनिक टेलीविज़न का आविष्कार किया था और ऐसे ही उन्नीस सौ चौवन में पहला रंगीन टेलीविज़न बाज़ार में आया। भारत में पहला टेलीविज़न चैनल उन्नीस सौ उनसठ में दूरदर्शन द्वारा शुरू किया गया। उन्नीस सौ उनसठ में दूरदर्शन द्वारा भारत में पहला टीवी चैनल शुरू किया गया। इसके साथ ही भारत में, भारत के मद्रास में 25 अप्रैल 1982 को पहली बार टेलीविज़न पर एशियाई खेलों का रंगीन प्रसारण किया गया। ठीक है, रंगीन प्रसारण पहली बार कब किया गया भारत में? 25 अप्रैल 1982 को। और उस 25 अप्रैल 1982 को भारत द्वारा एशियाई खेलों की मेज़बानी की जा रही थी और उन एशियाई खेलों का प्रसारण रंगीन रूप में किया गया, रंगीन प्रसारण किया गया। चलते हैं आज के अगले प्रश्न पर। हमारा आज का अगला प्रश्न है कि विश्व मत्स्य दिवस मनाया जाता है 20 नवंबर, 21 नवंबर, 23 नवंबर या 24 नवंबर। तो इसका आंसर होगा 21 नवंबर। विश्व मत्स्य दिवस का आयोजन हर साल सत उन्नीस सौ सत्तानवे से 21 नवंबर को मनाया जाता है और ये लोगों के बीच में सस्टेनेबल फिशिंग फिशरीज़ के बारे में जागरूकता फैलाने और स्वस्थ महासागर ये पारिस्थितिकी प्रणालियों के महत्व को उजागर करने के लिए मनाया जाता है। इस भारत में नीली क्रांति जलीय कृषि में मछली उत्पादन और उत्पादकता में वृद्धि से संबंधित है। इसके साथ ही सतत यूनाइटेड नेशंस के सतत विकास लक्ष्यों पर अगर नज़र डालें तो सतत विकास लक्ष्य सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का जो चौदहवां लक्ष्य है वो महासागरों और समुद्रों और समुद्री संसाधनों के संरक्षण के निरंतर उपयोग के लिए जाना जाता है। भारत मछली उत्पादन में वैश्विक निर्यात में चौथे स्थान पर आता है। भारत सरकार ने मत्स्य पालन के लिए अभी हाल ही में 10 सितंबर 2020 को प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना को लॉन्च किया था। चलते हैं आज के अपने अगले प्रश्न पर। तो आज का हमारा अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश को ग्रीन क्लाइमेट फंड, किस देश को ग्रीन क्लाइमेट फंड से दो सौ छप्पन मिलियन अमेरिकी डॉलर प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन है भूटान, बांग्लादेश, भारत, श्रीलंका। तो इसका आंसर होगा बांग्लादेश। पेरिस जलवायु समझौते 2015 के तहत ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन लक्ष्यों को पूरा करने के लिए बांग्लादेश को ग्रीन क्लाइमेट फंड द्वारा दो सौ छप्पन मिलियन अमेरिकी डॉलर की मंजूरी दी गई है। पेरिस जलवायु समझौता 2015 में हुआ था, जिसके अंतर्गत ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को लगातार कम करना विश्व का एक लक्ष्य, इस समझौते का एक लक्ष्य तय किया गया था। ग्रीन क्लाइमेट फंड एक वित्त पोषण इकाई है जो United Nation Framework Convention on Climate Change, United Nation Framework Convention on Climate Change यानी U N F C C C के ढांचे के तहत बनाई गई थी, ताकि फंड जुटाने और विकासशील देशों को जलवायु जलवायु संचारित संचालित समस्याओं का मुकाबला करने में मदद मिल सके। United Nation Framework Convention on Climate Change की स्थापना जो की गई वो 1992 उन्नीस सौ बानवे में जी रियो जी डनेरियो, रियो जी जेनेरियो में ब्राज़ील में हुए पृथ्वी सम्मेलन के अंतर्गत की गई थी। ऐसे रियो सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा ग्रीन क्लाइमेट फंड की स्थापना जो की गई वह 2010 में की गई और इसका मुख्यालय दक्षिण कोरिया में इंचियोन में है। इंचियोन में ग्रीन क्लाइमेट फंड का मुख्यालय है। 2010 में इसकी स्थापना की गई और ये किसके अंतर्गत है? यह है United Nation Framework Convention on Climate Change के ढांचे के अंतर्गत एक संस्था है। चलते हैं आज के अपने अगले प्रश्न पर। तो आज का हमारा अगला प्रश्न है कि किस संगठन ने कोविड नाइन्टीन टीकों के बारे में गलत सूचना का मुकाबला करने के लिए हेलो पहल शुरू की है? ऑप्शन है ICMR, Indian Indian Council of Medical Research और संयुक्त राष्ट्र, भारत बायोटेक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा संयुक्त राष्ट्र। यूनाइटेड नेशन ने अभी कोविड नाइन्टीन टीकों के बारे में गलत सूचना का मुकाबला करने के लिए हेलो पहल की शुरुआत की है और ये लंदन विश्वविद्यालय में वैक्सीन कॉन्फिडेंस प्रोजेक्ट के साथ मिलकर इस पहल की शुरुआत की गई। इसका उद्देश्य कोविड नाइन्टीन टीकों के बारे में गलत सूचना के मुद्दों से निपटना है, किसी प्रकार के र्यूमर से निपटना है और भारत की ओर से हेलो टीम में 22 वैज्ञानिक शामिल हैं। लगभग 100 से अधिक वैज्ञानिक विश्व भर से इस टीम में हैं और भारत की ओर से 22 वैज्ञानिक इस हेलो टीम में शामिल हैं जो इन सूचनाओं का विश्लेषण करके सही सूचनाएँ लोगों तक पहुंचाने का कार्य करेंगे। इसके साथ ही संयुक्त राष्ट्र की स्थापना की गई थी 24 अक्टूबर 1945 में और इसका उद्देश्य है वैश्विक स्थिरता शांति को स्थापित करना। इसका मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क अमेरिका में और वर्तमान अध्यक्ष है एंटोनियो गुतरेस। चलते हैं आज के अपने अगले प्रश्न पर। आज का हमारा अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसे वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई? ऑप्शन है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह।
तो वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, कवि, कवियों को, लेखकों को दिया जाता है और यह अचीवमेंट अवार्ड केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को उनके साहित्यिक कार्यों के लिए दिया जाएगा। और रमेश पोखरियाल निशंक को साहित्य और प्रशासन के क्षेत्र में पहले भी कई अवार्ड्स मिल चुके हैं, जैसे कि साहित्य भारती पुरस्कार, साहित्य गुड गवर्नेंस अवार्ड, भारत गौरव सम्मान और इसके साथ ही उन्हें नेपाल का प्रसिद्ध सम्मान हिमल गौरव सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। उन्होंने अलग अलग भाषाओं में पिछहत्तर से अधिक किताबें लिखी हैं रमेश पोखरियाल निशंक ने। ये अवार्ड लंदन में वातायन यूके संगठन द्वारा दिया जाता है और ये कवियों, लेखकों, कलाकारों को उनके साहित्यिक योगदान के लिए दिया जाता है। इससे पहले अन्य जो भारतीय हैं जिनको ये सम्मान प्राप्त हो चुका है उनमें प्रसून ज्योति, प्रसून जोशी और जावेद अख्तर का नाम आता है, जिन्हें यह पुरस्कार पहले भी मिल चुका है। चलते हैं आज के अपने अगले प्रश्न पर। तो आज का हमारा अगला प्रश्न है कि वह भारतीय उपक्रम जिसके द्वारा इसरो के गगनयान मिशन के लिए बूस्टर सेगमेंट तैयार किया गया। ऑप्शंस हैं लार्सन एंड टुब्रो, भारतीय heavy electricals, Bharat dynamics limited, Bharat engineering products limited. तो इसका आंसर होगा Larsen and Toubro Toubro. Larsen and Toubro ने इसरो के गगनयान के लिए बूस्टर सेगमेंट का को डिलीवर किया है अभी हाल ही में और ये डिलीवरी गगनयान के लिए प्रथम हार्डवेयर डिलीवरी है। गगनयान मिशन का उद्देश्य भारत अंतरिक्ष यात्रियों को लो अर्थ ऑर्बिट यानी कि पृथ्वी की सतह से लगभग 400 किलोमीटर तक की ऊंचाई पर भेजना है और ये भारत का पहला क्रू मिशन है, जिसमें क्रू मिशन यानी कि भारत का पहला मानव को अंतरिक्ष में भेजने का मिशन है। चलते हैं आज के अपने अगले प्रश्न पर। तो आज का हमारा अगला प्रश्न है कि देश का पहला समुद्री क्लस्टर, देश का पहला समुद्री क्लस्टर के लिए वैकल्पिक विवाद समाधान केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन है गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, केरल। तो इसका आंसर होगा गुजरात। समुद्री क्लस्टर के लिए गुजरात मैरीटाइम यूनिवर्सिटी के तत्वाधान में देश का पहला वैकल्पिक विवाद समाधान केंद्र स्थापित होगा और इस केंद्र में दुबई मैरीटाइम क्लस्टर में अमीरात मैरीटाइम सेंटर जैसे कार्य कार्यालय भी खोले जाएँगे। समुद्री क्लस्टर परियोजना की अवधारणा 2007 में प्रस्तुत की गई थी। ये अभी स्थापित की जा रही है कहाँ? गुजरात में। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है और मुख्यमंत्री विजय रूपानी, राज्यपाल आचार्य देवव्रत। मानचित्र पर गुजरात को देखें तो मानचित्र पर गुजरात भारत का पश्चिमी राज्य है।
और राजधानी गांधीनगर है। ये उत्तर में राजस्थान के साथ और पूर्व में मध्य प्रदेश, दक्षिण में महाराष्ट्र के साथ सीमा साझा करता है। इसके साथ ही यह पाकिस्तान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है और यहाँ दो प्रमुख खाड़ियाँ हैं, एक ये खंबात की खाड़ी और यहाँ कच्छ की खाड़ी। दो प्रायद्वीप हैं गुजरात में, जिसे एक कच्छ प्रायद्वीप कहा जाता है और एक काठियावाड़ प्रायद्वीप कहा जाता है। तो चलते हैं आज के वीडियो के अगले प्रश्न पर। तो आज का हमारा अगला प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा अधिसूचित एन कोप टू टीके का संबंध है, किस बीमारी से संबंध है? पोलियो, हेपेटाइटिस बी, रुबेला, खसरा। तो इसका आंसर होगा पोलियो। एन कोप टू अभी विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अपने आपातकालीन उपयोग सूची में इंडोनेशिया के बायोफार्मा, इंडोनेशिया के बायोफार्मा द्वारा विकसित एन कोप टू टीके को शामिल किया है। इस वैक्सीन को पोलियो वायरस के तनाव के इलाज के लिए विकसित किया गया है और बायोफार्मा का वैक्सीन इस सूची के तहत अनुमोदित होने वाला पहला टीका है। और विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना 1948 में की गई थी, जिसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में स्थित है। तो ये थे आज के वीडियो के हमारे दस सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न। चलते हैं वीडियो के अंदर पूछे जाने वाले प्रश्न पर। तो आज के वीडियो के अंदर पूछे जाने वाला प्रश्न है कि हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के शासी निकाय का अध्यक्ष अपूर्व चंद्र को नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है आपके पास W H O, I L O, W T O, I M F. तो इस प्रश्न का उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और टेलीग्राम चैनल पर जरूर जाइएगा। ये टेलीग्राम का लिंक है। और ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।